नमस्ते, आप लोग कैसे हैं? आज हम chanakya niti के बारे में चर्चा करेंगे। एकेनापि सुपुत्रेण विद्यायुक्ते च साधुना आह्लादितम कुल सर्वम यथा चंद्रेण सर्वे। इस संस्कृत श्लोक का अनुवाद इस प्रकार किया जा सकता है। अनुवाद: जैसे चांदनी रात में सारा संसार एक चांद से प्रसन्न होता है, इसी प्रकार केवल एक गुणी और शिक्षित पुत्र के साथ पूरा परिवार खुश रहता है। आइए अब इस श्लोक का अर्थ समझते हैं। चंद्रमा की सादृश्यता। ये श्लोक चांदनी रात में चंद्रमा के प्रभाव और परिवार पर एक गुणी और शिक्षित बेटे के प्रभाव के बीच एक समानता दर्शाता है। ये सुझाव देता है कि जिस तरह चांदनी रात में चंद्रमा पूरी दुनिया में खुशी और चमक लाता है, उसी तरह एक गुणी और शिक्षित बेटा पूरे परिवार में खुशी और समृद्धि लाता है। सद्गुण और शिक्षा का महत्व। ये श्लोक संतान के चरित्र और योगदान को आकार देने में सद्गुण और शिक्षा के महत्व को रेखांकित करता है। इसका तात्पर्य यह है कि एक बेटा जिसके पास गुण, साधुना और शिक्षा, विद्यायुक्ते दोनों है, वो परिवार के लिए गर्व और खुशी का स्रोत है। प्रसन्नता और सद्भाव। एक गुणी और शिक्षित बेटे के प्रभाव की तुलना चांदनी रात में चंद्रमा द्वारा लाई गई चमक और खुशी से करते हुए श्लोक उस खुशी और सद्भाव की भावना पर जोर देता है जो ऐसा बेटा परिवार में लाता है। इससे पता चलता है कि उनकी उपस्थिति मनोबल बढ़ाती है और परिवार के सदस्यों के समग्र कल्याण को बढ़ाती है। एकता और खुशी। श्लोक का तात्पर्य पारिवारिक एकता और खुशी के विचार से भी है। ये सुझाव देता है कि एक गुणी और शिक्षित बेटे की उपस्थिति परिवार के सदस्यों के बीच एकजुटता और संतुष्टि की भावना को बढ़ावा देती है, जो एक सामंजस्यपूर्ण और समृद्ध पारिवारिक वातावरण में योगदान करती है। नैतिक चिंतन। इस सादृश्य के माध्यम से श्लोक सदाचार, शिक्षा और पारिवारिक रिश्तों के मूल्यों पर नैतिक प्रतिबिंब को प्रेरित करता है। यह माता-पिता को अपने बच्चों के नैतिक और बौद्धिक विकास को प्राथमिकता देने के लिए प्रोत्साहित करता है, ये पहचानते हुए कि इस तरह की परवरिश का परिवार और समाज पर क्या सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। सांस्कृतिक संदर्भ। भारतीय सांस्कृतिक मूल्यों में निहित ये श्लोक पारिवारिक सद्भाव, वंश और पारिवारिक गुणों को बनाए रखने में बच्चों की भूमिका के महत्व को दर्शाता है। ये संतानों के चरित्र को आकार देने में शिक्षा और नैतिक पालन पोषण के महत्व के बारे में व्यापक सांस्कृतिक मान्यताओं के अनुरूप है। सार्वभौमिक प्रासंगिकता। एक विशिष्ट सांस्कृतिक संदर्भ से उत्पन्न होते हुए भी इस श्लोक का संदेश सार्वभौमिक महत्व रखता है। ये सद्गुण, शिक्षा और पारिवारिक रिश्तों की परिवर्तनकारी शक्ति के बारे में कालातीत ज्ञान प्रदान करता है, जो विविध सांस्कृतिक और धार्मिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्तियों और परिवारों पर लागू होता है। संक्षेप में, इस श्लोक का महत्व एक गुणी और शिक्षित पुत्र के परिवार की खुशी, सद्भाव और समृद्धि पर गहरे प्रभाव को प्रतिबिंबित करने में निहित है। यह एक पूर्ण और समृद्ध पारिवारिक जीवन को बढ़ावा देने में सदाचार, शिक्षा और पारिवारिक एकता के मूल्यों की याद दिलाता है।
ये श्लोक महत्वपूर्ण सांस्कृतिक, नैतिक और दार्शनिक निहितार्थ रखता है, जो पारिवारिक सुख और समृद्धि पर सदाचार और शिक्षा के गहरे प्रभाव पर जोर देता है। सदाचार और शिक्षा, ये श्लोक व्यक्तिगत विकास और सामाजिक प्रगति के मूलभूत स्तंभों के रूप में सदाचार और शिक्षा के महत्व को रेखांकित करता है। ये बताता है कि एक बेटा जो सद्गुण, साधना और शिक्षा, विद्यायुक्ते दोनों का प्रतीक है, वो परिवार के लिए गर्व और खुशी का स्रोत है, जो नैतिक अखंडता और बौद्धिक प्राप्ति की परिवर्तनकारी शक्ति को उजागर करता है। पारिवारिक सद्भाव, एक गुणी और शिक्षित बेटे के प्रभाव की तुलना चांदनी रात में चंद्रमा द्वारा लाई गई चमक और खुशी से करते हुए ये श्लोक खुशी और सद्भाव को बढ़ावा देने में पारिवारिक रिश्तों की भूमिका पर जोर देता है। इससे पता चलता है कि ऐसे बेटे की उपस्थिति पूरे परिवार की आत्माओं को ऊपर उठाती है, एकजुटता और संतुष्टि की भावना को बढ़ावा देती है। माता पिता की जिम्मेदारी, इस सादृश्य के माध्यम से श्लोक अपने बच्चों के नैतिक और बौद्धिक विकास के पोषण में माता पिता की जिम्मेदारियों पर विचार करने के लिए प्रेरित करता है। ये संतानों के चरित्र और योगदान को आकार देने में माता पिता के मार्गदर्शन और समर्थन के महत्व को रेखांकित करता है। पारिवारिक कल्याण पर एक अच्छी तरह से पालन पोषण के सकारात्मक प्रभाव को उजागर करता है। सांस्कृतिक मूल्य, भारतीय सांस्कृतिक मूल्यों में निहित ये श्लोक पारिवारिक सम्मान, वंश और पीढ़ियों के बीच मूल्यों के संचरण पर दिए गए महत्व को दर्शाता है। यह व्यक्तिगत चरित्र और सामाजिक प्रगति को आकार देने में शिक्षा की भूमिका के बारे में व्यापक सांस्कृतिक मान्यताओं के साथ संरेखित होता है। पारिवारिक गुणों की अंतर पीढ़ीगत निरंतरता पर जोर देता है। सार्वभौमिक प्रासंगिकता, एक विशिष्ट सांस्कृतिक संदर्भ से उत्पन्न होते हुए भी इस श्लोक का संदेश सार्वभौमिक महत्व रखता है। ये परिवारों और समाजों के भीतर खुशी, सद्भाव और समृद्धि को बढ़ावा देने में सद्गुण और शिक्षा की परिवर्तनकारी शक्ति के बारे में कालातीत ज्ञान प्रदान करता है, जो विविध सांस्कृतिक और धार्मिक पृष्ठभूमि पर लागू होता है। नैतिक चिंतन, कुल मिलाकर श्लोक अखंडता, ज्ञान और पारिवारिक रिश्तों के मूल्यों पर नैतिक प्रतिबिंब को प्रेरित करता है। यह व्यक्तियों को नैतिक और बौद्धिक विकास को प्राथमिकता देने के लिए प्रोत्साहित करता है, ये पहचानते हुए कि ऐसे गुण व्यक्तिगत पूर्ति और सामाजिक कल्याण पर गहरा प्रभाव डाल सकते हैं। संक्षेप में, इस श्लोक का महत्व पारिवारिक सुख और समृद्धि पर सदाचार और शिक्षा के परिवर्तनकारी प्रभाव पर इसके प्रतिबिंब में निहित है। ये सामंजस्यपूर्ण और समृद्ध जीवन को बढ़ावा देने में नैतिक अखंडता, बौद्धिक उपलब्धि और पारिवारिक एकता के मूल्यों की एक शाश्वत अनुस्मारक के रूप में कार्य करता है। दूसरा श्लोक, एकेन शुष्कवृक्षेण दह्यमानन वह्निना दहते तद्वान्न सर्वम कुपुत्रेण कुल यथा। अनुवाद, जैसे आग से जले हुए एक सूखे पेड़ के साथ सारा जंगल जल जाता है, उसी प्रकार दुष्ट पुत्र से सारा कुल नष्ट हो जाता है।
आइए अब इस श्लोक का अर्थ समझते हैं। सूखे पेड़ की सादृश्यता। ये श्लोक एक सूखे पेड़ में आग लगने और एक दुष्ट बेटे के परिवार पर विनाशकारी प्रभाव के बीच एक सादृश्य प्रस्तुत करता है। ये सुझाव देता है कि जिस तरह आग एक सूखे पेड़ से शुरू होकर पूरे जंगल को भस्म कर सकती है, उसी तरह एक दुष्ट बेटे के नकारात्मक कार्य पूरे परिवार के पतन का कारण बन सकते हैं। सद्गुण का महत्व। पिछले श्लोक में एक गुणी पुत्र के प्रभाव की तुलना इस श्लोक में एक दुष्ट पुत्र के प्रभाव से करके पारिवारिक रिश्तों में सदाचार और नैतिकता के महत्व को रेखांकित किया गया है। ये पारिवारिक सद्भाव और समृद्धि बनाए रखने में नैतिक अखंडता और धार्मिक आचरण के महत्व पर प्रकाश डालता है। विनाशकारी प्रभाव। ये श्लोक परिवार में दुष्ट या अनैतिक पुत्र होने के गहरे और दूरगामी परिणामों पर जोर देता है। इससे पता चलता है कि ऐसे बेटे के नकारात्मक व्यवहार और कार्यों से पूरी पारिवारिक इकाई बर्बाद हो सकती है और जंगल की आग से होने वाली तबाही के समान विनाश हो सकता है। नैतिक चिंतन। इस सादृश्य के माध्यम से व्यक्तियों को पितृत्व और पारिवारिक रिश्तों से जुड़ी नैतिक जिम्मेदारियों पर विचार करने के लिए प्रेरित किया जाता है। ये बच्चों में ईमानदारी, करुणा और धार्मिकता के मूल्यों को स्थापित करने के महत्व को रेखांकित करता है, ये पहचानते हुए कि उनके व्यवहार का परिवार की भलाई और स्थिरता पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। सांस्कृतिक संदर्भ। भारतीय सांस्कृतिक मूल्यों में निहित ये श्लोक पारिवारिक सम्मान, वंश और पीढ़ियों के बीच मूल्यों के संचरण पर दिए गए महत्व को दर्शाता है। ये समाज में सकारात्मक योगदान देने वाले नैतिक रूप से ईमानदार और जिम्मेदार व्यक्तियों को बढ़ाने में माता-पिता की जिम्मेदारियों के बारे में व्यापक सांस्कृतिक मान्यताओं के अनुरूप है। सार्वभौमिक प्रासंगिकता। एक विशिष्ट सांस्कृतिक संदर्भ से उत्पन्न होते हुए भी इस श्लोक का संदेश सार्वभौमिक महत्व रखता है। यह नैतिक पतन के परिणामों और बच्चों में सद्गुणों के पोषण के महत्व के बारे में शाश्वत ज्ञान प्रदान करता है, जो विविध सांस्कृतिक और धार्मिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्तियों और परिवारों पर लागू होता है। ये श्लोक महत्वपूर्ण नैतिक और दार्शनिक निहितार्थ रखता है, विशेष रूप से परिवार में दुष्ट या अनैतिक पुत्र होने के विनाशकारी परिणामों पर जोर देता है। सावधान करने वाली कथा। ये श्लोक एक सावधान करने वाली कथा के रूप में कार्य करता है, जो अनैतिक व्यवहार के हानिकारक प्रभावों और पारिवारिक सद्भाव और समृद्धि पर इसके प्रभाव के खिलाफ चेतावनी देता है। ये परिवार इकाई की भलाई और स्थिरता को बनाए रखने में नैतिक अखंडता और धार्मिक आचरण के महत्व को रेखांकित करता है। विनाश की सादृश्यता। एक दुष्ट पुत्र के प्रभाव की तुलना एक सूखे पेड़ में आग लगने और पूरे जंगल को जलाने से करते हुए श्लोक स्पष्ट रूप से विनाश की सीमा को चित्रित करता है, जो एक व्यक्ति के नकारात्मक कार्यों के परिणामस्वरूप हो सकता है। ये पारिवारिक संदर्भ में अनैतिकता के दूरगामी परिणामों पर जोर देता है। नैतिक चिंतन। इस सादृश्य के माध्यम से व्यक्तियों को पितृत्व और पारिवारिक रिश्तों से जुड़ी नैतिक जिम्मेदारियों पर विचार करने के लिए प्रेरित किया जाता है। यह माता-पिता को अपने बच्चों में ईमानदारी, करुणा और धार्मिकता के मूल्यों को स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित करता है, ये पहचानते हुए कि उनके व्यवहार का परिवार की सामूहिक भलाई पर गहरा प्रभाव पड़ सकता है।
सांस्कृतिक संदर्भ। भारतीय सांस्कृतिक मूल्यों में निहित ये श्लोक पारिवारिक सम्मान, वंश और पीढ़ियों में नैतिक मूल्यों के संचरण पर दिए गए महत्व को दर्शाता है। ये समाज में सकारात्मक योगदान देने वाले नैतिक रूप से ईमानदार और जिम्मेदार व्यक्तियों को बढ़ाने में माता पिता की जिम्मेदारियों के बारे में व्यापक सांस्कृतिक मान्यताओं के अनुरूप है। सार्वभौमिक प्रासंगिकता। एक विशिष्ट सांस्कृतिक संदर्भ से उत्पन्न होते हुए भी इस श्लोक का संदेश सार्वभौमिक महत्व रखता है। यह अनैतिकता के विनाशकारी परिणामों और बच्चों में अच्छे गुणों के पोषण के महत्व के बारे में शाश्वत ज्ञान प्रदान करता है, जो विविध सांस्कृतिक और धार्मिक पृष्ठभूमि वाले व्यक्तियों और परिवारों पर लागू होता है। सदाचार पर पाठ। ये श्लोक पारिवारिक रिश्तों में सदाचार और धार्मिकता के स्थायी मूल्य पर जोर देता है। ये बच्चों में नैतिक अखंडता और नैतिक आचरण विकसित करने के महत्व पर प्रकाश डालता है, यह मानते हुए कि ये गुण पारिवारिक सद्भाव को बढ़ावा देने और भविष्य की पीढ़ियों की समृद्धि सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक हैं। संक्षेप में, इस श्लोक का महत्व परिवार के भीतर अनैतिकता के विनाशकारी प्रभाव और पारिवारिक सद्भाव और समृद्धि को बनाए रखने में सदाचार के स्थायी मूल्य पर इसके प्रतिबिंब में निहित है। ये पारिवारिक संदर्भ में व्यक्तियों के चरित्र और कार्यों को आकार देने में नैतिक अखंडता और नैतिक आचरण के महत्व की एक शाश्वत अनुस्मारक के रूप में कार्य करता है। मुझे आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपके पास कोई सुझाव है तो कृपया नीचे कमेंट करें।